हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है यहाँ पे जिंदल स्टील एंड पावर की तरफ से एक न्यू नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, जो कि बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए निकाला गया है और अभी-अभी जारी किया गया है। इसके अंदर फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो भी आप एलिजिबल हैं, और अगर आपका रिजल्ट आ चुका है, पास आउट हो चुके हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। एंड यहाँ पे परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगा। कंपनी आपको अकोमोडेशन प्रोवाइड करवा के देगी। यहाँ पे आपको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी कंपनी के द्वारा मिलेगी। एंड यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सैलरी आपको मिल जाती है। और ये वैकेंसी लार्ज स्केल पे निकाला गया है, जिसके अंदर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 1122 पदों पर रहेगी, जो कि यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट के लिए निकाली गई है। मेल फीमेल दोनों टाइप के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो आपका पोजीशन रहेगा और आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा, चलिए उसको जान लेते हैं। देखिए, अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए यहाँ पे डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन रहेगा डीटी का, और यहाँ पे जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन आपको देखने को मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आपने बीटेक कर रखा है तो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक वालों के लिए यहाँ पे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन रहेगा। उसके अलावा यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा, सबसे पहले यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक असेसमेंट का ईमेल आएगा। असेसमेंट क्या होता है, कैसे आपको देना है, ये मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंदर। इसको आप घर पे बैठ के दे सकते हैं, डिटेल में हम जानेंगे। बाकी ये मैं आपको सैलरी के बारे में, जॉब लोकेशन के बारे में आगे बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना। हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। मात्र 900 प्लस लाइक का हम टारगेट रख रहे हैं। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके ज़रूर से बता देना, इससे आपको ही फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा जो आपने मुझको बता रखा है। अब बताना क्या है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, आपका पास आउट ईयर कौन सा है, आप फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, और आप कौन सी लोकेशन में अभी जॉब सर्च कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें बतानी है आपको। एंड अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा दी है कनेक्ट विथ मी का। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है, आपके सामने टैब ओपन हो जाएगा। और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस आइकन पे क्लिक करके हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम करते हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, जॉब लोकेशन क्या रहेगा, सैलरी कितना मिलेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में। तो मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे। ये वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे जिंदल स्टेनलेस स्टील के द्वारा। बेसिकली ये जो कंपनी है ये आपका जिंदल ग्रुप का एक पार्ट आपको देखने को मिल जाता है। मैं डायरेक्टली इनके कैरियर वाले पेज पे आ चुका हूँ बिना टाइम वेस्ट किए, आप खुद भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक फ़िल्टर का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप जॉब के टाइटल को, यहाँ पे डिपार्टमेंट को, लोकेशन को, एक्सपीरियंस को, सारी चीज़ आप डाल के फ़िल्टर लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे इस वीडियो के अंदर ओनली फ्रेशर की वैकेंसी को डिस्कस करूँगा। एक्सपीरियंस वाले खुद देख सकते हैं, मैं उन वैकेंसी को डिस्कस नहीं करने वाला जो एक्सपीरियंस के लिए है। अब यहाँ पे करंट ओपनिंग का सेक्शन दिखेगा। अब यहाँ पे टोटल रिजल्ट आपको दिख रहे हैं 82, मतलब कि 82 डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे वैकेंसी निकाली गई है। अब मान के चलिए यहाँ पे आपको अलग-अलग पोजीशन देखने को मिलेगी, जैसे कि असिस्टेंट इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी है और भी बहुत सारी वैकेंसी रहेगी, assistant engineer, area sales manager. अब ये आपका डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग जो कि 13 मार्च को पोस्ट आउट की गई है, फुल टाइम जॉब है। और भी अलग-अलग टाइप की वैकेंसी है, जैसे कि यहाँ पे अगर आपने बीकॉम कर रखा है तो आप मैनेजमेंट ट्रेनिंग की पोजीशन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। उन सारे भाई बहनों को भी शेयर कर देना जिन्होंने बीकॉम कर रखा है, सीए कर रखा है, सीएमए का कोर्स कर रखा है, बीबीए कर रखा है, वो यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग की पोजीशन पे अप्लाई कर सकते हैं। एमबीए कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। और भी वैकेंसी है जैसे कि associate manager, junior engineer, executive, इन सबको आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं वन बाय वन सारी पोजीशन के बारे में, फिर फाइनली मैं आपको अप्लाई करने का तरीका और सिलेक्शन प्रोसेस इन सारी चीज़ों के बारे में बता दूंगा। अब यहाँ पे जो पहली वैकेंसी है ये आपके डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पद रहेंगे। हिसार हरियाणा का जॉब लोकेशन रहेगा, तो आपको रीलोकेट होना पड़ेगा। कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो आपको हिसार हरियाणा रीलोकेट होना पड़ेगा, वहाँ पे जाके काम करना पड़ेगा। ये वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे 13 मार्च को। H B, H B A two और एच बी ए थ्री यह आपका डिपार्टमेंट रहेगा। आपका फुल टाइम जॉब रहता है और इसके अंदर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। फ्रेशर इसको डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच में, चाहे आपकी ब्रांच सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, सी एस I T हो, मेटलर्जी हो, केमिकल हो, सिरेमिक हो, कोई भी ब्रांच हो, सभी ब्रांच वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। 2024 वाले भी एलिजिबल हैं, पहले पास आउट हो चुके हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे अप्लाई करने के लिए ऊपर बटन है अप्लाई फॉर this job का, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं सैलरी क्या रहेगा। अब सैलरी के बारे में यहाँ पे जो आपका डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की ये सैलरी जो आपको प्रोवाइड करवाते हैं वो आपको ट्रेनिंग पोजीशन पे 3.5 एल पी देते हैं, साढ़े तीन लाख रुपए देते हैं ट्रेनिंग पे। अब ट्रेनिंग का जो पीरियड रहता है वो आपका एक साल का रहता है। एक साल कंप्लीट होने के बाद आपको जूनियर इंजीनियर का पोजीशन मिल जाता है, उसके अंदर आपका सैलरी यहाँ पे 4.7 एलपी आपका रहता है चार साढ़े चार लाख रुपए के बीच में, पाँच लाख तक भी पहुंच जाता है। परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है कि अब डीटी की जो आपका यहाँ पे पोजीशन है उस पर कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे आपका सिलेक्शन जो रहेगा वो आपका एक असेसमेंट रहेगा। असेसमेंट आपको कैसे देना रहता है, सबसे पहले तो आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के जस्ट बाद नहीं आता, लगभग पंद्रह से बीस दिन का समय लग, लगता है। आपको एक लिंक मिलेगा आपकी ईमेल आईडी पे, क्योंकि जब आप अप्लाई करेंगे वहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे। फ़ोन नंबर पे कभी भी असेसमेंट का लिंक नहीं मिलता, आपकी ईमेल आईडी पे ही मिलता है। तो ईमेल आईडी को आपकी आपको डेली बेसिस पे चेकआउट करना है, स्पैम फोल्डर को देखते रहना है। तो वहाँ पे आपको एक ईमेल आता है कि आपका वहाँ पे असेसमेंट है जिंदल स्टेनलेस स्टील के अंदर। तो वहाँ पे आपको ईमेल वाले बटन पे क्लिक वहाँ पे देखना पड़ता है और वहाँ पे ईमेल आ जाए आपको अगर असेसमेंट का, तो वहाँ पे आपको असेसमेंट देना पड़ता है, जिसको आप घर पे बैठ के असेसमेंट को दे सकते हैं। जो टाइम टाइमिंग मेंशन किया गया है, जो डेट मेंशन किया गया उस डेट पे उस टाइम पे आप उसको ओपन करके अपने लैपटॉप में, कंप्यूटर में असेसमेंट दे दीजिएगा। असेसमेंट होने के बाद पंद्रह से बीस दिन का समय लगता है, फिर आपको इंटरव्यू के लिए ईमेल आता है। इंटरव्यू के अंदर दो राउंड होते हैं, पहला आपका टेक्निकल राउंड होता है, जो भी आपकी ब्रांच है उससे रिलेटेड सवाल आते हैं। दूसरा आपका वो होता है यहाँ पे आपका प्रोफेशनल राउंड, एचआर राउंड होता है, जिसमें आपकी स्किल को चेक किया जाता है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल्स कैसा है, कैसी नॉलेज है, आपको बोलने का तरीका कैसा है। ये सब कुछ होने के बाद आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है। ये मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट वैकेंसी आ रखी है, ये आपकी रहेगी यहाँ पे जूनियर इंजीनियर के पदों पर। अब ये वैकेंसी यहाँ पे एसएमएस डिपार्टमेंट रहेगा और इसके अंदर किसी टाइप का एक्सपीरियंस नहीं मांगा। ऑल ब्रांच एलिजिबल है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप एलिजिबल है, बीटेक कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑल ब्रांच एलिजिबल रहेगी। 2024 वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं और पहले पास आउट हो चुके हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई फॉर दी जॉब पे क्लिक करके अप्लाई कर देना है। नेक्स्ट वैकेंसी रहेगी असिस्टेंट इंजीनियर सीआरएम डिपार्टमेंट रहेगा। इसके अंदर भी यहाँ पे जजपुर उड़ीसा का जॉब लोकेशन रहेगा और यहाँ पे चार मार्च को वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है और इसके अंदर फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है। और इसके अंदर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर डिपार्टमेंट आपका इलेक्ट्रिकल का रहेगा तो इलेक्ट्रिकल वाले ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं। अगर आपकी ब्रांच कोई दूसरी है तो इससे पहले जो वैकेंसी बताई है ऑपरेशन का, इसके अंदर अप्लाई कर देना। इसके अंदर बी बी टेक और डिप्लोमा दोनों टाइप के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक और वैकेंसी है यहाँ पे एक्सपीरियंस वालों के लिए है, जहाँ पे ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, बस एक साल का एक्सपीरियंस मांगा है, उसको भी देख लेते हैं इसी वीडियो के अंदर। निकिता के द्वारा वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। निकिता शर्मा जो कि असिस्टेंट मैनेजर एचआर आपको देखने को मिलेगी जिंदल स्टील एंड पावर की। इन्होंने यहाँ पे वैकेंसी डाला है एक दिन पहले और जो कि यहाँ पे अंगुल उड़ीसा का जॉब लोकेशन रहेगा। उसके अलावा यहाँ पे जो आपके डिपार्टमेंट रहेंगे, एसएमएस का डिपार्टमेंट रहेगा, एलआरएफ का डिपार्टमेंट रहेगा, टीसीएम का रहेगा, कंट्रोल रूम का रहेगा। ये आपका अप्लाई लिंक दे रखा है। जल्दी से अप्लाई करने के तरीके के बारे में जान लेते हैं। तो मैंने अप्लाई लिंक पे क्लिक कर दी है, ये टैब ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको ईमेल अपना डालना है, तो ईमेल आईडी ढंग ढंग से डालिएगा, मतलब कि गलत ईमेल आईडी मत यहाँ पे पुट करिएगा। आपका नाम आ जाएगा। उसके बाद आता है यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन, आपका जो भी क्वालिफिकेशन है मैकेनिकल, मेटलर्जी, बीएससी या फिर कोई अदर ब्रांच है उसको डाल सकते हैं। उसके बाद आता है कि आप कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको अपनी पोजीशन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आता है कि कितना वर्क एक्सपीरियंस है। देखिए यहाँ पे जो भी आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है उसको डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने आपको बोला है कि ये वैकेंसी एक्सपीरियंस वालों के लिए है, तो एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा है। करंट कंपनी कौन सी है जिस कंपनी में आप अभी काम करते हैं, करंट सीटीसी क्या है, उसके बाद मोबाइल नंबर क्या है, डीओबी क्या है, नोटिस पीरियड क्या है, करंट लोकेशन क्या है, रिज्यूम को अटैच कर देना है, सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप सबमिट कर सकते हैं। देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पे, मैं बच्चों से जब बात करता हूँ तो उनकी प्रॉब्लम को सुनता हूँ, वो गलती क्या करते हैं, वो क्या करते हैं कि अपने रिज्यूम के अंदर मेंशन करते हैं कि उनको एक साल का एक्सपीरियंस है। अब वो अप्लाई करना चाहते हैं फ्रेशर की पोजीशन पे, तो कभी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आप अपने रिज्यूम के अंदर एक साल के एक्सपीरियंस को डालेंगे और आप फ्रेशर की पोजीशन को अप्लाई करेंगे तो आपका कैसे सिलेक्शन होगा? तो आप तो नीचे जा रहे हैं वहाँ पे, अपने अपने से जो आपकी जो पोजीशन रही है उससे नीचे वाली पोजीशन पे आप अप्लाई करेंगे तो जो ये इंडस्ट्री के अंदर आपका सिलेक्शन कैसे होगा? तो आपको वहाँ पे अपने से ऊपर वाली पोजीशन पे अप्लाई करना है। जैसे कि अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है और आप अप्लाई कर रहे हैं डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन पे, तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। वो उन्हीं बच्चों को लेते हैं जो कि 2024 या फिर रिसेंटली पास आउट हो चुके हैं, या फिर जो पास आउट होने वाले हैं, या फिर जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं उनको लेते हैं। अगर एक्सपीरियंस वाली पोजीशन पे अप्लाई करना है, आपके पास एक्सपीरियंस है एक साल का, तो आप इसी पोजीशन के लिए अप्लाई करिएगा जिसके अंदर अलग अलग टाइप की पोजीशन है। वैसे मैंने आपको सारे लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, चेकआउट जरूर कर लेना। और कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।